राधे कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आपका Prem ki Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं cold coffee, तो चलिए बनाते हैं। आज हम घर में ही cold coffee को बनाकर तैयार करेंगे। बाज़ार से सस्ती और अच्छी एकदम गाढ़ी गाढ़ी cold coffee को बना बनाएँगे। हमने एक लीटर दूध लिया है। दूध को अच्छे से गर्म कर लिया था और पूरी रात के लिए फ्रिज में रख दिया था। देखिए इसमें कितनी बढ़िया मलाई पड़ी है। कम से कम सौ से डेढ़ सौ ग्राम इसमें मलाई है। बड़े वाले जार में दूध डाल दिया है। साथ में एक चम्मच कॉफ़ी डाल देंगे। हम Bina Barf के ही कॉफ़ी बनाएँगे। बर्फ़ डालने से क्या है ना कि जो कॉफ़ी का टेस्ट है वो पनीला पनीला सा लगता है, पीने में अच्छा नहीं लगता है। छः चम्मच हम चीनी डालेंगे। चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर ज़्यादा मीठा पीते हो तो ज़्यादा डालिएगा और कम मीठा पीते हैं तो कम डालिएगा। हमारे घर में ज़्यादा मीठा पीते हैं तो इसलिए मैं छः चम्मच चीनी डालूँगी। वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा। अगर मेरी cold coffee की रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
एक सौ बीस तो आए मैंने सौ मैंने
अब कुछ नहीं करना है, दो से तीन बार मिक्सर को रुक रुक कर चलाना है।
दो नोट
देखिए देखिए कितनी बढ़िया कॉफ़ी बनकर तैयार हो चुकी है। जो मलाई थी वो अच्छे से क्रीमी झाग में बदल गई है और जो दूध है वो भी एकदम फ्लफ़ी हो चुका है।
एक सौ बीस से सात कैसी
अब हम इसको परोस लेते हैं। सबसे पहले हमने कॉफ़ी डाला, ऊपर से झाग डाल देंगे, क्रीमी झाग है। अगर इस तरीके से हम कॉफ़ी बनाते हैं तो आइसक्रीम की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि <laughs> बच्चे अगर जिद कर रहे हैं तो इस वजह से मुझे इसमें आइसक्रीम भी डालनी पड़ रही है। साथ में ही डाल दिया है चॉकलेट को क्रश करके और एक एक चम्मच आइसक्रीम। लीजिए, हमारी चिल्ड चिल्ड cold coffee बनकर बिल्कुल तैयार।